Hello friends, Kiran The Knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही सुंदर open work knitting pattern. Friends, ये बहुत लूज़ बन के आता है और बहुत सुंदर लगता है। इसमें जैसी सिलाइयाँ आप यूज़ करेंगे वैसा ही ये बन के आएगा। ये जो मैंने पैटर्न बनाया है ये मैंने नौ नंबर की नीडल्स पे बनाया है। ये देखिए नौ नंबर की सिलाई यूज़ की है। अगर आपको और भी ढीला इसको बनाना है तो आप देखिए इसमें आठ, छः, सात नंबर की सिलाइयाँ, मोटी सिलाइयाँ यूज़ करके इसको और भी लूज़ बना सकते हैं, जो कि बहुत सुंदर लगता है। और इसको आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे इसका shawl, stole, muffler, cardigan, jacket कुछ भी बना सकते हैं, Top बना सकते हैं। और फ्रेंड्स इसको दो, दोनों तरफ से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। देखिए ये इसकी राइट साइड है और ये इसकी रॉन्ग साइड है। रॉन्ग साइड से भी ये बहुत सुंदर लगता है। तो किसी भी तरफ से आप इसको यूज़ कीजिए। ये एक रिवर्सेबल पैटर्न भी है और सिर्फ दो सिलाइयों का पैटर्न है, बहुत जल्दी जल्दी बन के आता है। तो चलिए फ्रेंड्स बुनना स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए लिए है मैंने इलेवन फंदे, यानी कि ग्यारह फंदे लिए हैं। तो इस पैटर्न को आप ओड नंबर पे चला सकते हैं। ओड नंबर यानी कि दो से डिवाइड ना होने वाला कोई भी नंबर के फंदे आप इसमें ले सकते हैं। तो चलिए ये मैंने इसके में रॉन्ग साइड के फंदे लगाए हैं क्योंकि मैं एक बेसिक रो डालूंगी इसमें रॉन्ग साइड के। जैसे आपने Shawl Stole मफलर पे डालना हो तो आप इसमें रॉन्ग साइड में फंदे लगा के एक बेसिक रो डाल सकते हैं। उसके बाद इसमें राइट साइड से ये पैटर्न स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए इसको हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे एक रॉन्ग साइड की मैं ये बेसिक रो बुन के कंप्लीट करूँगी। इसको मैं सारा उल्टा बुन लूँगी, देखिए ऐसे। अगर आप किसी स्वेटर वगैरह पे, कार्डिगन पे, Jacket पे डाल रहे हैं, आफ्टर बॉर्डर डाल रहे हैं, तो आप इसको राइट साइड से स्टार्ट कर सकते हैं सीधा सीधा। आपको रॉन्ग साइड की रो डालने की ऐसे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये तो तभी डालेंगे जब आपको फर्स्ट रो से स्टार्ट करना है, ये पैटर्न Shawl Stole पे डालना है। तो चलिए ये मैंने एक, एक बेसिक रो रॉन्ग साइड की इसमें पूरी कर ली है। सीधी साइड में हम ये इसकी पहली रो है पैटर्न की, तो देखिए कैसे करेंगे। पहला फंदा आपका स्टिच रहेगा, आप इसको कैसे भी कर लीजिए। मैं इसको ऐसे सीधा बुनते हुए ले रही हूँ, ये देखिए ऐसे। उसके बाद आप पैटर्न कैसे स्टार्ट करेंगे, दो फंदों का एक फंदा करेंगे बैक लूप से ऐसे बुनते हुए। स्टार्टिंग ध्यान से देख लीजिए, पहले मैंने एक स्टिच बुना है, आप जैसे मर्जी इसको कर सकते हैं। उसके बाद दो का एक कर दिया मैंने ऐसे।
अब क्या करेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे और दो का एक करेंगे। बस ये आगे आपको यही करते जाना है। स्टार्टिंग जो है इसकी एक स्टिच बुनने के बाद आपको दो का एक करते हुए करना है इसको। ये देखिए ऐसे दो का एक कर दिया मैंने, धागा आगे करते हुए बढ़ते भी जाएंगे इसमें, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर से दो का एक करेंगे बैक लूप से बुनते हुए। देखिए ऐसे धागा अपनी तरफ लाएंगे, दो का एक करेंगे बैक लूप से बुनते हुए, और लास्ट में देखिए धागा अपनी तरफ लाएंगे तो और ये वाला जो फंदा है ये आप इसमें यहाँ सीधा ही बुनेंगे, एक ही बुनेंगे, यानी कि दो का एक नहीं करेंगे लास्ट में ऐसे, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में दो का एक कर लिया है तो यहाँ पे दो का एक नहीं करेंगे, सीधा बुन लेंगे एक फंदा, और लास्ट का फंदा आपका स्टिच रहेगा, इसको आप ऐसे ही सीधा बुन लीजिए। तो ये रो वन जो है राइट साइड की हमारी इसमें कंप्लीट होती है। जैसे मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग की है वैसे ही आपको स्टार्टिंग करनी है, यहाँ पे जैसे एंडिंग की है वैसे ही आपको एंडिंग करनी है, तभी आपका ये पैटर्न सही आएगा। दूसरी सिलाई में हम ये इसकी रॉन्ग साइड है, उल्टी साइड है, तो पहला फंदा आपका फ्रेंड्स एस स्टिच रहेगा। इसको अपने हिसाब से आप कैसे भी बुनिए, मैं इसको बुन के ले रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए कैसे स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे फिर से हम देखिए स्टार्टिंग में दो का एक करेंगे, एक ये फंदा हो जाएगा आपका और ये आपने धागा घुमाया हुआ ये वाला फंदा हो जाएगा। उल्टा बुनते हुए आपको इसमें दो का एक कर देना है स्टार्टिंग में। फिर आपको यहाँ ऐसे देखिए धागा लपेटते हुए एक फंदा यहाँ पे जाली डाल लेनी है, फिर से आपको दो का एक करना है। बहुत ही इजी पैटर्न और बहुत जल्दी जल्दी बन के आने वाला। अगर आपको इसमें छः नंबर की सिलाई पे या आठ नंबर की सिलाई पे आप इसको डालते हैं तो और भी जल्दी बनेगा। ये देखिए धागा लपेट लिया मैंने, यहाँ पे दो का एक कर दिया, धागा लपेटा यहाँ पे, यहाँ पे दो का एक कर दिया उल्टा बुनते हुए। दोनों तरफ से आप इस पैटर्न को यूज़ कीजिए। धागा यहाँ पे घुमाया सिलाई पर से और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको सिंगल उल्टा फंदा बुनना है। ये देखिए ऐसे सिंगल एक उल्टा फंदा बुन लिया और ये आपका स्टिच रहेगा, इसको आप ऐसे बुन लेंगे। और अब मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए जैसे मैंने उल्टी साइड की जो यहाँ से स्टार्टिंग की है वैसे ही आपको स्टार्टिंग करनी है, जैसे मैंने यहाँ पे एंडिंग की है वैसे ही एंडिंग करनी है। इसको गलत मत कीजिएगा, नहीं तो ये सारे फंदे उल्ट पुल्ट हो जाएंगे और ये फंदे बढ़ने शुरू हो जाएंगे या घटने शुरू हो जाएंगे, वो आपका सारा पैटर्न जो है गड़बड़ हो जाएगा। सिर्फ दो सिलाइयाँ हैं बुनने की, सीधी और उल्टी साइड की। तो स्टार्ट आपको ऐसे ही करना है, दो का एक करते हुए, फिर आपको धागा घुमाते हुए लास्ट आपको धागा घुमाते हुए सिंगल फंदा बुनना है, दो का एक नहीं करना, नहीं तो आपका ये पैटर्न गड़बड़ हो जाएगा। सीधी साइड में भी आपको ऐसे करना है। अब मैं आपको सीधी साइड से दिखाती हूँ, ये देखिए ये आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका पैटर्न आना स्टार्ट हो गया है। तो फ्रेंड्स, ये दो सिलाइयों का पैटर्न है जो मैंने आपको दो सिलाइयाँ ये बुन के बताई हैं, राइट साइड की और रॉन्ग साइड की। आपको ऐसे ही बुनते जाना है तो आपका ऐसा ऐसा पैटर्न आता जाएगा। देखिए बहुत सुंदर पैटर्न बन के आता है, जालीदार पैटर्न है। तो आप इसमें कुछ भी बना सकते हैं, Top बना सकते हैं, Jacket बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक जो इसकी रो वन है वो रिपीट करके भी बताऊंगी कि कैसे करेंगे। राइट साइड की जो रो वन है वो हम थोड़ी रिपीट करके देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ से हमने जब डाली थी तो फंदे और तरह के थे, यहाँ थोड़े फंदे अलग तरह के आ गए अब। तो यहाँ पे ये देखिए कैसे करेंगे, सीधा फंदा बुन लेंगे यहाँ पे ऐसे, फिर से हम दो का एक करेंगे। तो ये देखिए आपका धागा घुमाया हुआ फंदा है और ये है, तो स्टार्टिंग में हमें दो का एक करना है ऐसे। देखिए ऐसे पीछे को बैक लूप से दो फंदों को एक बुनते हुए, और फिर हम करेंगे फिर से धागा आगे लाएंगे अब, और यहाँ पे करेंगे दो, दो का एक। देखिए ऐसे थोड़ा सा फंदों में चेंज आएगा, धागा आगे लाएंगे ऐसे, और यहाँ पे एक ये फंदा और एक ये धागा घुमाया हुआ फंदा, इसको हम करेंगे दो का एक। फिर से धागा आगे लाएंगे, दो का एक करेंगे। देखिए ऐसे धागा आगे लाएंगे, ये हम सिंगल फंदा ही बुनेंगे ऐसे, इसमें दो का एक नहीं करेंगे। और ये आपका रहेगा एस स्टिच, इसको ऐसे ही बुन देंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि आपको वही लाइनें रिपीट करते जाना है, तो आपका ऐसा जालीदार पैटर्न आएगा। किसी भी कलर पे डालिए, ब्लैक कलर पे डालिए, बहुत सुंदर बन के आएगा। तो फ्रेंड्स अब भी आप भी बनाइए इसका shawl, shawl, stole, muffler, jacket, top, तो बहुत सुंदर बनेगा। अब बनाइए और please subscribe, like and share. Thank you.